आपका स्वागत है और मैं हूँ अजे प्रताब सिंग आज आपके लिए लेकर आया हूँ वो बड़ी खबरें जो प्रमुक समाचार पत्रों के पहले पन्ने पर प्रकाशिट हुई है इन खबरों में सबसे बड़ी खबर नजर आ रही है कि बारांसी में एक पुल गिर गया जिसमें 18 लोगों की मौत हो गई बताते हैं कि केंट रेलवे स्टेशन के पास बन रहे फ्लाई ओबर का हिस्सा ढह गया जिसकी बज़े से कई बाहन और बस बीम के नीचे दब गए जिसके चलते चार इंजीनियरों को निलम्बित कर दिया गया है तो यह बड़ी खबर बार बारांडसी से है केंट रेलवे स्टेशन के पास लेर्माणा धीन फ्राय ओबर का एक हिस्सा मंगलवार की शाम करीब पांच बचकर बीस मिनट पर गिर गया प्रारंबिक सूचना के अनुसार 18 लोगों की मरने की बात सामने आई है एक महिला समयत 12 शब निकाल लिए गए है पुल की शट्रिंग के लिए बने बजनी पिलर के नीचे रोड़ बेजबास बुलेरो समयत कई दोपईया वाहन भी दब गए तो यह बड़ी खबर बारांडसी से है जहां पर एक पुल गिरने से तमाम लोगों की मौत हो चुकी है यहां बत हुआ है एक छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद आप बने रही हैं ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और अब बड़ी खबर करनाटका से है जहां पर हुए चुनाब के बाद अब सत्ता का पेच फस गया है हिंदुस्तान में 26 खबर के अनुसार करनाटक में अब किसकी सरकार बनेगी इस बात को लेकर तमाम सियासी गलियारों में हलचल का महौल है यहां बताया जा रहा है कि कॉंग्रेस और भाजपा दोनों में अब सत्ता पाने की ललक और ज्यादा बढ़ गई है क्योंकि अगर गड़बंदन की बात करें तो दोनों ही पार्टियों के पास में अभी आप्शन बचे ह हुए हैं कौन सी पार्टि जेडीयस के साथ में गड़बंदन करेंगी और यह तैम आना जा रहा है कि जेडीयस जिसके साथ जाएगी वही पार्टि करनाटका में सरकार बनाएगी तो इन दोनों रास्त्रिय पार्टियों का पेच अब फस चुका है कि सरकार आखिर अब बन दिया है इसमें प्रधान मंत्री की तरफ से बताया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी ने राज्य में 21 रहलियां की किसी प्रधान मंत्री ने राज्य में सबसे अधिक रहलियां की हैं इस दोरान वे किसी धार्मिक इस्थल पर भी नहीं गए जिहां भाजपा की तरफ से यह खा समर्थन दे कर सरकार बनाने की पेशक्ष कर लिए हैि कॉंग्रेस ने देवगोडा की पार्टी जी obs देने की बात कह दिया कि है तो जहां तक उम्मीद लगाई जा रही है कि सरकार कॉंग्रेस और जे डियू के गटवंदन से बन सकती है तो वहीं राहुल गांधी कि अगर बात करें तो कॉंग्रेश अध्यक्ष राहुल कान्धी ने 10 फरवरी को मंदिर दर्शन से चुनाब अभियाल शुरू किया था 19 मंदिरों में दर्शन किये 90 दिन में आठ बार राज्य का दौरा किया है 90 दिन के अंदर कॉंग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी आठ बार करनाटका का दौरा कर चुके हैं ये दूर अप्पा की अगर बात करें तो शिकारी पूर स 35,397 मतों से ये जीते हैं भाजपा के मुख्यमंत्री पद के दावेदार ये दूर अप्पा भाजपा की तरफ से मुख्यमंत्री के दावेदार हैं तो वही कुमार स्वामी की अगर बात करें तो चणना पनना सीट से 87,995 मतों से इन्होंने जीत दर्ज किया हैं जो काफी बड़े अंतर से जीते हैं ये और काफी अच्छे बोटों से इन्होंने अपने प्रतिदुन्दी को हराया है तो बात सिद्रमया की अगर की जाये तो बादामी सीट पर जीते हैं जब की चावंडेश्वरी में हार गए हैं बरतमान मुख्यमंत्री भी बताए जाते हैं कि बरत